आइए NIOS के स्टूडेंट, आज हम लोग बात करते हैं TMA की, यानी ट्यूशन मार्क्स असाइनमेंट्स की। बहुत से स्टूडेंट जो नए एडमिशन लेते हैं उन लोगों को ये कन्फ्यूज़न होता है कि ये TMA क्या होता है, और कई स्टूडेंट तो प्रैक्टिकल एग्जाम्स को TMA समझ बैठते हैं, जो कि एक बहुत बड़ी गलती होती है और जिसका खामियाजा जो है आगे चल के उन्हें भुगतना पड़ता है। तो ऐसी कोई गलती आप ना करें। अगर आपने NIOS में एडमिशन लिया है तो आप ध्यान से समझिए कि आपका जो सब्जेक्ट है वो तीन पार्ट्स में डिवाइड है। एक आपको थ्योरी का एग्ज़ाम देना है, एक आपको प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम देना है अगर उस सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल है, और एक आपको उस सब्जेक्ट का TMA बनाना है, यानी कि ट्यूशन मार्क्स असाइनमेंट बनाना है। अब दो चीज़ें इसमें कंपलसरी हैं, एक तो थ्योरी का एग्ज़ाम और एक आपका TMA। अब TMA क्या होता है, अगर आपके एग्ज़ाम अप्रैल और मई में होने वाले हैं तो आपको जो है थर्टी फर्स्ट जो है जनवरी तक, थर्टी फर्स्ट जनवरी तक अपने स्टडी सेंटर में हर साल जो है ये TMA हर सब्जेक्ट के submit करने पड़ते हैं। अगर आपका एडमिशन Public Exam में अक्टूबर और नवंबर के लिए लिया है तो आपको थर्टी फर्स्ट जुलाई तक ये TMA submit करने पड़ते हैं। TMA के जो क्वेश्चन होते हैं वो NIOS द्वारा दिए जाते हैं और उन क्वेश्चंस के आंसर्स एक फ़ाइल में बना के आपको इंटरलीफ फाइल लेनी पड़ती है। इंटरलीफ फाइल बोले तो एक साइड जिसमें लाइनें प्रिंट हो और दूसरी साइड ब्लैंक पेज हो, उस फाइल को लेके आप इस TMA को तैयार करते हैं। इस TMA में छः क्वेश्चन दिए होते हैं। उन छः क्वेश्चंस में आपको जो जो क्वेश्चंस आते हैं उन क्वेश्चंस के आंसर लिख के आपको submit करने पड़ते हैं। जनरली तो हर स्टूडेंट उन पूरे छः के छः क्वेश्चंस के आंसर लिखता है और अपने स्टडी सेंटर में उसको submit करता है। और उसमें एक फ्रंट पेज लगाया जाता है, जिस फ्रंट पेज में एक डिटेल डाली जाती है जिसमें आपका एनरोलमेंट नंबर, आपका नाम, आपका सेकेंडरी है या Senior Secondary है, आपका स्टडी सेंटर और ये सब्जेक्ट किस सब्जेक्ट का आपने TMA बनाया है और उस सब्जेक्ट का कोड वहाँ पर डालना पड़ता है और वो वो फाइल बना के आपको TMA submit करना पड़ता है। अब मैं बताऊँ आपको TMA जो होता है वो जो भी थ्योरी का एग्ज़ाम आप दे रहे हो उसका ट्वेंटी परसेंट वेटेज होता है। अब ट्वेंटी परसेंट वेटेज आप ऐसे समझ लीजिए, मान लीजिए आपने एक सब्जेक्ट भरा है जिसमें बीस मार्क्स का प्रैक्टिकल है, अस्सी मार्क्स का थ्योरी है। अब ये जो अस्सी मार्क्स है उस अस्सी मार्क्स का भी बीस परसेंट यानी सोलह मार्क्स, तो सोलह मार्क्स का TMA उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट का होगा जिसके मार्क्स आपको स्टडी सेंटर द्वारा अलॉट करे जाते हैं, जो कि आज जहां पर आप अपना TMA submit करते हो। और प्रैक्टिकल जो है वो एक अलग चीज़ है और जो थ्योरी का एग्जाम है वो अलग है। तो TMA हमारे परसेंटेज को बढ़ाने में बहुत मदद करता है, इसलिए TMA को लाइटली नहीं लेना है, आपको जो है प्रॉपरली समझना है। और अगर आपको वाकई में TMA जानना है कि क्या होता है, TMA की सॉल्व फाइल कैसी होती है, तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उस लिंक में जाके भी आप देख सकते हो कि TMA के बारे में क्या-क्या इन्फॉर्मेशन वहाँ पर submit करी हुई है और कैसे आपको जो है TMA बनाना है और क्या करना है। ठीक है, तो ये।